कर दीजिए जो कि मेन मुख्य धारा में जो बच्चे रहे।
ये संभावना है तो
चूँकि रेलवे पर जिस तरह का प्रेशर, मैथ और रीजनिंग।
नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। Live Nation7 में आपका स्वागत है। मैं शादाब मलिक। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो पहले ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। rrb groupd की परीक्षा जुलाई में संभावित है। ऐसे में जब आरआरबी ने NTPC cbt 2 की परीक्षा ली तो 6 और 4 लेवल की परीक्षा के बाद जो लेवल है क्वेश्चन का वो हाई दिखा। इस पर हम चर्चा करेंगे कि आखिर ग्रुप डी के अभ्यर्थियों के लिए क्या संभावना है, क्या किस तरह के सवाल हो सकते हैं। सर, Live Nation7 में आपका स्वागत है।
धन्यवाद आपका और आपके सभी दर्शकों का।
तो Navin Sir हैं हमारे साथ, theplateform coaching के डायरेक्टर, और हम उनसे चर्चा कर रहे हैं कि सर, जिस तरह का क्वेश्चन आरआरबी ने NTPC cbt 2 के लिए पूछा है, एक तरह से कहा जाए तो इसकी उम्मीद नहीं थी कि लेवल इस तरह से हाई हो जाएगा। ऐसे में ग्रुप डी के अभ्यर्थियों के लिए क्या संभावना है?
नखरे वाला बेटा हो या डाइटिंग वाली बेटी, डायबिटिक दादाजी हो या वेजिटेरियन मामा जी, सबको मिलेगा उनकी पसंद का खाना, बस एक क्लिक पर।
Download Rail Restaurant app and get tasty foods on your seat.
सोचने वाली बात है। एक्चुअली मैं ग्रुप आप डायरेक्ट ग्रुप डी का लेवल सिक्स से तुलना मेरे ख्याल से करना उचित नहीं होगा। क्योंकि टीसीएस एग्ज़ाम ली है तो टीसीएस पहले भी इस बात को क्लियर कर दी थी कि लेवल बाय लेवल क्वेश्चन का स्टैंडर्ड अलग अलग रह सकता है, स्पष्टतया ये निर्देशित था। तो इस लेकर के भी लेवल सिक्स का स्टैंडर्ड सबसे ज़्यादा रहा, तो लेवल फोर का बनिस्पत उससे कम स्टैंडर्ड रहा। तो मान करके चल सकते हैं कि लेवल सिक्स लेवल फाइव समकक्ष रह सकता है और थ्री टू का भी स्टैंडर्ड कम रह सकता है। ग्रुप डी का तो स्टैंडर्ड निश्चित रूप से कम रहना चाहिए, लेकिन अभी रेलवे पर हमको इस मामले में कोई भरोसा नहीं है और भरोसा भी स्टूडेंट सबका भी लगातार उठता जा रहा है, क्योंकि हाल के दिनों में वैसे रेलवे को छोड़कर अन्य भी एग्ज़ाम पर आप चले जाएं तो क्वेश्चंस जिस तरह का बदलाव आ रहा है क्वेश्चन के पैटर्न में, क्वेश्चन का लेवल जिस तरीके से बढ़ाया जा रहा है, तो एक अंदेशा सा बना हुआ है कि आगे जो भी अपकमिंग एग्ज़ाम्स होंगी आपको अपना स्टैंडर्ड बढ़ाना ही पड़ेगा, अपना एक लेवल को मेंटेन करना ही पड़ेगा। तो इसलिए अभी जो लेवल सिक्स और लेवल फोर में जिस तरह का क्वेश्चन पूछा है, तो निसंदेह ग्रुप डी की तैयारी करने वाले बच्चों को भी अपना स्टैंडर्ड को अपग्रेड करके कोशिश करना है कि अधिक से अधिक जित अभी जितना भी समय उनके पास में है कि इस लेवल के अनुरूप खुद को ढाले, नहीं तो फिर परेशानी बढ़ेगी बच्चों को। हाँ,
तो सर, जो पैटर्न आपने बताया तो इतना तो साफ लग रहा है कि चूँकि संख्या बहुत है, 1,03,000 के आसपास मेरे ख्याल से, नहीं वैकेंसी 1,03,000 वैकेंसी है, जिसके लिए एक करोड़ सत्रह लाख अठारह लाख के आसपास अभ्यर्थियों ने फॉर्म भरा है।
एक करोड़ एक लाख तीन हज़ार वैकेंसी, हाँ बिल्कुल, बच्चे फॉर्म भरे हुए हैं,
तो इतने लोगों में अब जाहिर है कि बोर्ड को सिलेक्शन से ज़्यादा रिजेक्शन की तरफ ध्यान देना होगा।
तो वो तो होगा ही, क्योंकि फाइनली तो एक लाख तीन हज़ार बच्चों को ही लिया जाना है।
जी।
हालांकि लगभग तीन गुना बच्चों को बुलाया जाएगा इसके लिए पीईटी के लिए, फिजिकल टेस्ट के लिए। तो तीन लाख रिजल्ट कम नहीं होता है वैसे। और किसी भी कंपटीशन में आप देखेंगे थर्टी टू फोर्टी परसेंट ही मेन कंपटीटर होते हैं।
नखरे वाला बेटा हो या डाइटिंग वाली बेटी, डायबिटिक दादाजी हो या वेजिटेरियन मामा जी, सबको मिलेगा उनकी पसंद का खाना, बस एक क्लिक पर।
Download Rail Restaurant app and get tasty foods on your seat.
जी।
और सिक्सटी परसेंट आप मान करके चल सकते हैं बच्चों की उपस्थिति रहेगी अगर टेक्निकल पहलू पर आते हैं तो।
हाँ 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 बिल्कुल।
तो उस हिसाब से आप देखेंगे तो लगभग हमको लगता है साठ सत्तर लाख बच्चे एग्जाम में अपीयर होंगे। सत्तर लाख में आप तीस परसेंट बच्चों को, चालीस परसेंट बच्चों को अलग कर दीजिए जो कि मेन मुख्य धारा में जो बच्चे रहेंगे, तो उस हिसाब से देखेंगे तो लगभग फिर भी लगभग इक्कीस से पच्चीस लाख बच्चे होंगे जो कि अच्छे बच्चे होंगे।
अच्छे अच्छे।
उस पच्चीस लाख बच्चों में से तीन लाख बच्चों को फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो उस हिसाब से भी देखेंगे तो मिला जुला करके ठीक ठाक है। आ, बहुत अधिक संख्या हुई, बहुत स्टैंडर्ड बच्चों को मेंटेन करना होगा। लेकिन हम यही आ, सारे स्टूडेंट से कहना चाहेंगे, हतोत्साहित नहीं होना है। आ, आपने लगातार अभी चूँकि 2019 में ही ये फॉर्म आया था तो लगातार आपने पढ़ाई की है और मैक्सिमम स्टूडेंट उसमें ऐसे हैं ग्रुप डी में जो कि अभी NTPC भी दिए थे और मेंस भी दे रहे हैं, सारे बच्चे उसमें कॉमन है। और इसके अलावे भी बिहार दरोगा भी दिए होंगे। तो ग्रुप डी में लगभग सारे हर जगह के अलग अलग बच्चे, चूँकि वैकेंसी जॉब का इतना ज़्यादा स्कार्सिटी है, गवर्नमेंट जॉब के प्रति इतना अट्रैक्शन है और इतनी कम संख्या में वैकेंसी इतने दिनों दिनों के बाद देखने को मिलती है, तो स्वाभाविक है कि दबाव तो रहेगा।
हर तरह के।
इसलिए स्टूडेंट को हम चाहेंगे कि जुलाई में एग्जाम की संभावनाएं हैं।
तो क्या लग रहा है सर कि संभावना है तो है
चूँकि रेलवे पर जिस तरह का प्रेशर है तो हमको नहीं लगता है कि रेलवे किसी भी सूरत में रिस्क लेना चाहेगी। एनी how ninety nine percent उम्मीद रखिए, होप रखिए कि जुलाई में एग्ज़ाम हो जाएंगी। हालांकि कंडक्टिंग एजेंसी के बारे में भी बीच में बिड हुआ दोबारा से, तो लेकिन इसके पहले तक उम्मीद है कि वो क्लियर हो जाएगा और जुलाई में एग्ज़ाम की प्रबल संभावनाएं बनी रहेगी। इसलिए अभी मई आपका चल रहा है, जून जुलाई बहुत ज़्यादा समय है नहीं, तो जो भी ग्रुप डी के तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं अपना स्टैंडर्ड को मेंटेन करते हुए मैथ और रीजनिंग, चूँकि वहाँ भी तीस क्वेश्चन रीजनिंग से होगा, पच्चीस क्वेश्चन मैथ से होगा और साइंस, ये तीन पेपर मिला के सौ में अस्सी क्वेश्चन पूछा जाना है। तो इस तीनों को बहुत बेहतर तरीके से उनको मेंटेन करने की ज़रूरत है। और जीएस को भी उधर जिस तरह का अभी देखे कि पूछा, दसे क्वेश्चन करंट पूछा तो लेकिन बच्चों को हिला दिया, तो आ, उसके हिसाब से खुद को तैयार करना होगा।
बिल्कुल। जी।
मैथ और रीजनिंग पे खासा उनको ध्यान देने की ज़रूरत पड़ेगी। जिस तरीके से पजल, सिटिंग अरेंजमेंट सीरीज, इस तरह का क्वेश्चन अभी लगातार रीजनिंग में बच्चों को परेशान कर रहा है। मैथ में एडवांस का सेक्शन भी बढ़ रहा है। तो इसी चीज़ को पहचानते हुए उसको चिन्हित करके उस पर अधिक से अधिक फोकस करके कोशिश करना है कि एग्ज़ाम में हम अपना बेस्ट परफॉर्मेंस दें। मैक्सिमम ये कितना होगा, आ, कितना परफॉर्मेंस दे, कितना मार्क्स तक लाना जरूरी है, अब ये बातें कहना बिल्कुल मुश्किल रहेगी। ये निर्भर करेगा जब एग्ज़ाम बच्चों का हो जाएगा, क्वेश्चन किस तरह का पूछा, उसके बाद पता चलेगा कि उस क्वेश्चन के लायक कट ऑफ की क्या संभावनाएं उस समय बनेगी।
किस तरह का
तो अभी से उस पर प्रेडिक्शन मेरे ख्याल से बिल्कुल भी उचित नहीं है।
करंट अफेयर्स की बात जो रही इसकी NTPC की, तो उसी तरह का इसमें भी संभावना है कि जैसे
बिल्कुल संभावनाएं हैं करंट अफेयर्स के मामले में। अब एक साल नहीं दो साल बैक बच्चों को जाना होगा, तब जा कर के उनको पकड़ में आएगा।
अब दो साल
खास करके 2021 पे ज़्यादा फोकस करें, मे भी थोड़ा थोड़ा 20 में भी घुसेगा, लेकिन 2020 में
बीस में तो कोरोना काल था तो
थोड़ा सा दो चार क्वेश्चन 20 का भी एक दो क्वेश्चन डाल सकता है, लेकिन 2021 से जिस तरीके से मैक्सिमम क्वेश्चन रहा, ग्रुप डी में भी ये संभावनाएं बनी रहेंगी।
कि ये हो। और सर अंत में वही कि एक सवाल मैं और कहूँगा, क्योंकि ऑनलाइन को लेकर थोड़ा छात्रों में इस बार आक्रोश देखने को मिला, क्योंकि ऑनलाइन पढ़ाई पढ़कर आए थे वो, और जिस तरह का सवाल पूछा गया, तो क्या लग रहा है ग्रुप डी के लड़के उस तरफ अगर जाते हैं तो सही रहेगा?
लास्टली बच्चों को बुक की तरफ मूव करना होगा। जो बेसिक बुक्स हैं उनको डीपली पढ़ना होगा। ऑनलाइन में क्या होता है प्रॉब्लम थोड़ा सा कि परचेज तो बच्चे कर लेते हैं, सुविधाएं तो मिल जाती है, लेकिन प्रॉपर वे में जो क्वेश्चन का स्टैंडर्ड कंटेंट होना चाहिए, हमको लगता है कि वो मेंटेन नहीं रह पाता है।
नहीं,
जनरल क्वेश्चन तो सारे पकड़ा जाते हैं, लेकिन थोड़ा सा अगर डीप में घुसता है तो उस समय बच्चे चारों खाने चित्त हो जाते हैं। तो इस पर मंथन करने की ज़रूरत है, इस पर,
क्योंकि लड़के भी चाहते हैं कि हमसे वही सवाल पूछो जिसका हम जवाब जानते हैं।
तो इसलिए हम इस पर ज़्यादा टिप्पणी नहीं करना चाहते हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
धन्यवाद आपका।
तो Navin Sir ने ग्रुप डी के अभ्यर्थियों को आगाह कर दिया है कि किस तरह सचेत हो जाएं, क्योंकि जिस तरह से आरआरबी ने NTPC cbt 2 की परीक्षा ली है उससे इतना साफ है क्वेश्चन का स्टैंडर्ड थोड़ा हाई है। ऐसे में ग्रुप डी के अभ्यर्थी भी अपने आप को उस परीक्षा के लिए तैयार रखें जिसकी संभावना है। बने रहे हमारे साथ, देखते रहे हमारा वीडियो। अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, साथ ही साथ ट्विटर हैंडल पर हमें फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।